हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्तान की जो फ्री स्मार्टफॉन योजना है उसके अंदर जो आपको फ्री मुबाइल मिलने वाला है तो उसके बारे में आज बात करने वाले हैं तो वीडियो में लार्ज तक बने रहे हैं अगर आपका नाम भी इस लिस्ट में है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं वो भी इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकल करके बताने वाला हूँ तो चलिए आज की इस इंट्रेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि या है दो सब्सक्राइब करने के साथ ही बैल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे इनॉलेजबल वीडियो आप तक समय पर पहुंचते रहें तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो जिन भी लोगों ने चिरन जीवी योजना के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन करवा रखा है तो उन सभी को मूबाइल मिलने वाला है 1.33 करोर जो महिला मुख्या जिनके जनाधार काड़ बना हुआ है उन सभी को जो फ्री मूबाइल है वो मिलने वाला है और अगर आपने पेड पॉलिसी ली यह साठवे 800 रुपे देकर तो भी आपको जो मुबाइल है वो मिलने वाला है तो दोस्तों जो free mobile योजना की जो list है उसमें अपना नाम चेक करने के लिए आपको www.chirinjivy.rajistan.gov.in की website पर चले आना है और आप जैसे उस website पर जाएंगे तो कुछ इस तरीके का interface आपके सामने खुल जाएगा तो आपको नीचे स्क्रोल डाउन करते होई चले जाना है और यहाँ पर जो registration की इस्तिक होजें इस option पर आपको click कर देना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना जनादार number है वो fill कर लेना है तो जैसे आप जनादार number fill करके search करेंगे तो कुछ इस तरीके का interface आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर जो candidate है उसका father का नाम आ जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं eligible status no यहनि कि मुझे mobile यह नहीं मिलने वाला है और search ID भी आप देख सकते हैं name भी देख सकते हैं इस्टेटस दोस्तों और बाकी data आपके काम का नहीं है आपको यहाँ पर जो second number का option आ रहा है eligible status यहाँ पर आपके yes लिखा रहा है तो आपको free mobile है वो मिलने वाला है तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं कि आपको free mobile मिलेगा या नहीं तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह चोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को subscribe जरू करें और अपने दोस्तों के साथ share भी जरूर से करें